हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। I hope you all are doing great. So आज मैं आपके साथ makeup ट्यूटोरियल शेयर करने वाली हूँ। Office में इस तरह का makeup आप इजीली कैरी कर सकते हैं, बिल्कुल नेचुरल लगेगा एंड बहुत कम प्रोडक्ट मैंने यूज़ किए हैं और बहुत अफोर्डेबल यूज़ किए हैं। तो यस, कैसे मैंने ये लुक क्रिएट किया है जानना है तो वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। जितने भी प्रोडक्ट्स होंगे वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। चलिए, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने फेस वॉश करा हुआ था एंड अब मैं लगा रही हूँ लिप बाम। अगर आपने लिपस्टिक भी लगानी है तो फर्स्ट होना चाहिए कि आप पहले अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करें एंड या उसके बाद मैं ये फेस सीरम लगा रही हूँ। फेस को अच्छे से आप ना मॉइस्चराइज़ करिए makeup करने से पहले, बहुत ज़रूरी है। इसलिए जो भी सीरम आप लगा रहे हैं उसको मसाज दीजिए, थोड़ी पफीनेस है वो भी रिमूव हो जाएगी एंड हेल्दी स्किन लगेगी। उसके बाद मैं स्किन पे लगा रही हूँ मॉइस्चराइज़र। कोई भी लाइट वेट मॉइस्चराइज़र आप यूज़ कर सकते हैं और थोड़ा सा फिर से आप मसाज कीजिए ताकि सिंक इन हो जाए। यहाँ पर मैं फिटमी का फाउंडेशन ले रही हूँ। ये बहुत ही मीडियम कवरेज फाउंडेशन है तो डेली वेयर में सही रहेगा एंड मेरा एक्सपीरियंस अच्छा रहा। पूरा दिन मैंने makeup कैरी किया और बिल्कुल नेचुरल रहा और बिल्कुल भी केक ही नहीं लगा और ना क्रीज़ में ये सेटल हुआ। तो देख सकते हैं आप, मैंने फिंगर से अच्छे से पूरे फेस पे इसको स्प्रेड कर लिया। थोड़ा सा लाइट शेड लग रहा होगा बट मेरे फेस पे ऑक्सीडाइज हो जाता है तो थोड़ी देर बाद बिल्कुल नॉर्मल आपको लगेगा। अब क्योंकि टी जोन के अंदर हमारा क्या है, चांसेस होते हैं ऑयल निकलने के कारण फाउंडेशन है वो क्रीज में सेटल हो जाए, तो आईज़ के आसपास और जहाँ पर आपके रिंकल्स होते हैं, टी जोन है, वहाँ पे आप फाउंडेशन लगा लें। उसके बाद हल्का सा ब्लश लगा रही हूँ एंड वही ब्लश जो मैंने चीक पे लगाया था थोड़ा सा आईज़ पे लगा लूँगी ताकि पिगमेंटेशन हाइड हो जाए हो जाए। एंड नोज़ पे भी लगा लिया एंड बिल्कुल हल्का लगाना है क्योंकि Office के लिए हम कर रहे हैं। और उस सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है अपनी आईब्रोज़ का शेप आप ज़रूर दीजिए। मेरी तो आईब्रोज़ में आप देख सकते हैं कुछ जगह पे बाल नहीं हैं, तो मेरे लिए ये स्टेप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बहुत ही कम हल्का सा प्रोडक्ट मैं पिक कर रही हूँ और उसके बाद उसी से ही आ, पीछे से शुरू कर रही हूँ आईब्रो आईब्रो को और फिर आगे तक लेके आ रही हूँ। तो बिल्कुल भी हार्श नहीं करना, मतलब बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट आपको नहीं लेना है। इसके बाद हम लगाएंगे आई लाइनर। आप पतला आई लाइनर लगाएं क्योंकि Office में बहुत ड्रामेटिक लुक हमें नहीं चाहिए। मैंने हल्की सी विंग निकाली है बट बहुत ही हल्का लगाया है, मतलब पतला मैंने लगाया है। तो आ, मैं इसका तो यही है, चेक करना पड़ता है कि दोनों आंखों में सेम लगा है कि नहीं। कोई बात नहीं, उन्नीस बीस हो जाए तो। उसके बाद हम लगा लेंगे मस्कारा। मस्कारा भी मैं वन डिप लेती हूँ और दोनों आइज़ के लिए वो सफिशिएंट होता है। बिल्कुल हल्का लगाऊंगी, जस्ट थोड़ी सी थिकनेस देने के लिए, नहीं तो क्लमजी हो जाती हैं आइज़ और बहुत हैवी फील होता है। इसके बाद मैं लोअर वाटर लाइन में हल्का सा ये आ, काजल लगा लूँगी, डार्क नहीं करूँगी मैं। एंड then फिर मैं लगा रही हूँ लिपस्टिक। लिक्विड लिपस्टिक मैं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये ज़्यादा लंबे टाइम तक स्टे करती है, बट इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके लिप्स अच्छे से मॉइस्चराइज़ हों, अदरवाइज़ ये ड्राइंग फार्मूला होता है। और मैं ट्राई करती हूँ कि मैं you know nude lipstick shades लूँ, पीच या फिर ब्राउन कलर के अंदर। एंड क्योंकि हमने पाउडर प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं तो उसको सेट करने के लिए मैं रोज़ वाटर ले रही हूँ और उसको हाथ से ही मैं ऐसे टैप टैप कर ले रही हूँ। तो ये हो गया हमारा makeup look एंड बिल्कुल सिंपल है, नेचुरल है, बस ऐसे पुट टुगेदर सा लग रहा है पूरा। एंड then मैंने इयररिंग्स डाले हैं एंड यू कैन सी जैसा भी आपको हेयर स्टाइल बनाना है बना सकते हैं। लास्ट में परफ्यूम मैंने एक्चुअली ये नया मंगवाया है अभी nykaa से, तो मैंने ये भी यूज़ कर लिया है। सो गाइज़ ये था फिनिश्ड लुक जो आप इजीली office में कैरी कर सकते हैं। ये मैंने पूरे दिन कैरी किया था, बिल्कुल केकी नहीं हुआ, बिल्कुल भी ऑयल नहीं निकला एंड काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा इस makeup के साथ। डे टाइम में भी मैं आपको दिखा दूँगी किस तरह से लगता है ये, सो आप इजीली कैरी कर सकते हैं। इस तरह की वीडियो अच्छी लगे तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मुझे कमेंट सेक्शन में, आगे भी मैं आपके लिए बनाती रहूँगी। And yeah thank you so much for watching. मैं आपसे बहुत जल्दी मिलती हूँ in the next one. Till then take care, bye bye.